आज इसमें से हमने जो देखना है चैप्टर नमर 13 में लांग क्वेशन हम पहले देखेंगे राइटा नोट ओन दा प्लैनेट पर नोट लिखना है अपने प्लैनेट के बारे में दिया आद दा एट प्लैनेट इंदा सोलर सिस्टम जो हमारा सोलर सिस्टम है उसमें एट प्लैनेट चामिल है और हमारा सोलर सिस्टम क्या है कि हम सूरज के जितने भी आठ प्लैनेट जो है वो मूव करते हैं मरकरी दस स्मालेस प्लैनेट सबसे चोटे प्लैनेट का नाव मरकरी है वीनस अर्थ मार्स यूपिटर सबसे चोटा प्लैनेट जो है वो आपका मरकरी है और सबसे बड़ा जो प्लैनेट है वो आपका जूपिटर है पिसके बाद स्टर्न यूरीनस और नेप्चून ये वो प्लैनेट है आट जो सूरज की गिर्द गूमते हैं इसमें हमारी जमीन भी एक प्लैनेट है जो सूरज क पुलेनिट यानेे सिस्ट्म victorious के और सुरज के तरफ जोटा हिए आर तोडल यह साली आकर फॉली कि पालोफ सालीज धोर सॉलीट करें शॉलीज होतें जीजर कि सूरज की बाहिए की तरफ होते हैं सोलर सिस्टम की बाहिए की तरफ ये मूव कर रही होते हैं इस आर काल दा आउटर प्लैनेट इन्हें आउटर प्लैनेट कहा जाता है इनकी नाट हैव सॉलिट एन रॉकी सर्फेस इनकी ना सॉलिट सर्फेस होती है नरोकी सरफेस होती है इंस्टेंट यह बहुत बड़े गोले की मानित होते हैं इन्हें हम गैस जाइन भी कहा जाता है इनक गैस से भरा हुए एक बहुत बड़ा जाइन कोई बहुत बड़ी चीज है जो कि नहीं कहा जाता है अपने जो एना इसको निनीट कपी पर लिखना भी और याद भी करना है तो दिर आएट ब्लैनेत इंद शॉलर सिस्टम मर्कृरी विनस अर्थ मार्स जुपिटर स्टर्न युरिन अन अन नेप्चून mercury venus earth and mars are called the inner planet of the solar system they are solid rocky and have small size jupiter stern uranus and neptunes are the fourth planet that lie in the outer region of the solar system यहां तक आपने शान लगा ले और आपने अपने नीट कोपी पर आपने यह लिखना भी है और इस आपने याद भी करना हो करना हो करना है